पॉर्शनमेंट अफ रिड़क्शन्स खर्चे तक्सीम करना पॉर्श रिशीट ऐसे का है कि अब रिचन पहुंचते हैं फर्च माइनस पार्चे गए सीड विड़ेक्शन ऑप फचे मैनस की है बगार जो रिचीट होती है ड्यटेज फाल दराज रिस प्रचीट अच्छा एक तो वो फर्चा था जिसके बारे में हमने पढ़ा था जो फर्चा जिस हेड का होगा उस हेड में से माइनस करेंगे और एक वो फर्चा था जिसके बारे में हमने पढ़ा था common है और वो apportion करना पड़ेगा तो इसके बारे में आप पढ़ें Common Expenditure Common Deduction या Common Allowances Means Any खर्चा That is not clearly पता जो clearly अलोकेट नहीं हो रहा To any particular class of income जो खर्चा किसी particular class of income में से माइनस नहीं हो पा रहा उसको कौन सा खर्चा कहेंगे Common खर्चा जैसे कल के मिसाल में Advertisement वाज़े कहीं से माइनस नहीं हो पा रहा था इसलिए इसको हमने नाम दे दिया था Common खर्चा तो Advertisement के बारे में क्या कह रहा है A कामन खर्चा इसा खर्चा That is not clearly अलोकेबल टो एनी Class of Income यह तो बात हो गई Advertisement की इसके बाद हमने सेलरी की बात पढ़ी थी सेलरी के बारे में यह लिखा हुआ था A का खर्चा शेल बी डिड़क्टेट फ्रॉम डैट क्लास जी मोहतरम Brightness कम हो गई है ओके तो पॉइंट टू में देखें क्या लिखा हुए Any expenditure debt is incurred for a particular class of income shall be allocated to Any expenditure which is incurred for a class of income shall be deducted from debt class और यह तो वो बात होगी दूसरी बात Any common expenditure Any Is an expenditure that is not clearly allocable to any particular class of income तो 0.2 की मिसाल होगी salaries और common expenditure की मिसाल होगी advertisement इसकी मिसाल होगी salaries और इसकी होगी advertisement और इसकी मिसाल होगी 0.2 की मिसाल होगी salaries और common expenditure की मिसाल होगी advertisement फर्स टो में आ जो है जगा आने तो ओके अच्छे यह line मैं बाद में पढ़वाता हूँ आपको अच्छे जी अब heads of income कौन-कौन से है in this rule class of income असल में head of income एक छोटा word is class of income एक बड़ा लफस है in this rule class of income class of income में कौन-कौन सी incomes आएंगी मोतरों आपके साथ जो भाई बैठते है glasses वाले भाई वो किदर है आज आपके साथ जो भाई बैठते है आपके साथ जो भाई बैठते हैं आपके साथ जो भाई बैठते हैं वो किदर है नहीं आए खड़े हो जो दोस्तों की फिकर किया गर रहा है चलो बैठे जो salary class of income में क्या आते है salary business salary business ये क्या बलाए income from a speculation business chargeable under that income from business ये असल में business में हम आने वोले दिनों में categories पढ़ेंगे speculation और non-speculation कौन कोंसे categories पढ़ेंगे speculation और non-speculation speculation business क्या होता है ये हमारी बला से हमें इस से concern नहीं है कि ये क्या होता है लेकिन इसके इलावा जो business होते हैं उन्हें क्या कहते हैं बोलें non-speculation business की हजारों मिसालें आपको जो है वो अपनी जिन्दगी में मिलेंगी जैसे general store है doctor की clinic है जैसे college है universities है ये हैं non-speculation business यानि speculation नहीं कर रहे speculation क्यों जीब सी चीज होती है जो शाइद आज तक आपने कभी देखी भी ना हो तो जब आपका result में में हा रहे हैं जब आपका result आजएगा result के बाद इंशाला हम देखेंगे speculation business क्या होता है अच्छी वहली समझ आ रही होती है पतर नहीं जेहन कहान ले जाती है point C तो income from speculation business ये भी हम देखेंगे आने वाले दिनों में कौन सा होता है होता ये business ही है लेकिन ये जीव सा business होता है ओके और income कौन सी थी जी capital gain other source property exempt income कौन सी है एगरी culture income जकात exempt income तो नहीं है जकात तो total income में से माइनस होती है जकात तो income ही नहीं जकात तो जेब से पैसे जाते हैं जकात कैसे income हो सकती है सुबह सुबह बलवा रहे हो point H income chargeable to separate block ये आपने इसकी कोई मिसाल नहीं पड़ी भी और इसकी मिसाल आपको अभी जो है वो जबरदस्ती है अगर आपका note करने को दिल चारे तो कर लें लेकिन कोई फाइदा नहीं होगा आपको note करके क्योंकि ये मिसाल हमने आने वाले दिनों में बड़ी डिटेल से पढ़नी है section 37 A के नाम से एक section होगा gain on securities gain on securities को separate block कहेंगे हमें क्या पता securities के हैं और हमें क्या पता उसका gain के है इसलिए जो है वो इस बात को हाँ करके आगे चले जाए तो ये होगी income from separate block और income from final tax regime कल हमने पढ़ ली थी बिलकुल इसकी हमने मिसाल ली थी मोहतरम export sale export sale इसके एक मिसाल पढ़ी थी हमने ओके तो ये हैं ये different classes of income और ये बात तो कल हमने पढ़ी थी while allocating खर्चे, खर्चे माइनस करते वे the nature and source of each class must be considered तो खर्चे माइनस करते वे आपने nature और source देखनी है यानि इसकी nature ऐसी है कि इसके लिए खर्चे ज़्यादा करने पढ़ेंगे क्योंकि इसकी sales ज़्यादा है और इसकी sales कम है इसके लिए खर्चे कम करने पढ़ेंगे तो इसको हमने कम खर्चे डाले थे 15 सो के और इसको हमने 35 सो के ज़्यादा खर्चे डाले थे तो nature और class of income को consider करना है आपने before taking any decision अच्छा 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 कल मुझे बताएं कि कितना खर्चा हमने 5000 को तोड़के कितने किसे किये थे एक 1500 और एक 35 सो पंदरा सो और 35 सो हमने इसके तोड़के दो हिससे किये थे अब मेरा सवाल आपसे यह है कि 35 सो की जगा क्या calculation error करके 3000 जवाब आ सकता है error की वज़ा से आ सकता है 35 सो की जगा error की वज़ा से 34 सो जवाब आ सकता है 3500 की जगा error की वज़ा से 3600 जवाब आ सकते हैं 3500 की जगा 4000 जवाब आ सकते हैं तो अब सवाल ये है कि अगर उस formula में कोई error हो जाए जो formula कल हमने लगाया था पेपर में नहीं कह रहा है मैं ये बात करा हूँ FBR को पता चल जाए federal board of revenue को पता चल जाए कि आपने वो formula लगाने में क्या कर दी है error कर दी है 3500 की जगा आपने 3400 लिख लिए है ये 3500 की जगा आपने 4000 लिख लिए है क्योंके 5000 को तोड़के एक हिसा 3500 था तो इस जुर्म की सजा क्या होगी तो उसके बारे में lawmaker कहता है कि भाई जान अगर error 10% उपर की हो या 10% नीचे की हो तो उस error को मैं ignore कर दूँगा और मैं कहूंगा इंसान है error हो ही सकती है लेकिन अगर error 10% के अंदर अंदर हो 10% के अंदर अंदर हो तो फिर acceptable है लेकिन अगर 10% के उपर उपर limit क्रॉस कर जे फिर acceptable नहीं है अब calculator पकड़े बगार मुझे बताएं 3500 का 10% कितना आ रहा है 350 अच्छा 3500 में से अगर मैं माइनस करूं 350 तो चले माइनस भी ना करें 350 3500 3400 में कितना फरक है 100 रुपे का क्या यह 100 रुपे का फरक 350 के फरक जितना है या उससे काम है इसका मतलब है 3500 से 3400 की गलती acceptable है 3500 से 3400 की गलती acceptable है क्योंकि सड़े 300 की limit की अंदर अंदर गलती है सड़े 300 की limit कैसे है निकाली 350 की 3500 ज़रब 10% अब दुबारा लगाए 3500 पे 10% 350 350 की गलती acceptable है लेकिन मुझे बताएं इन दोनों के दर्मयान डिफरेंस कितना है 500 जब इन दोनों के दर्मयान डिफरेंस 500 है तो 500 का सड़े 300 से compare करें तो ये तो बड़ी गलती है चोटी गलती है बड़ी गलती है ये गलती acceptable नहीं है और अगर आप 3500 को compare करें इस 3600 के साथ तो फिर मुझे बता दें कि 3500 में 36300 की गलती असेप्टेबल है ये गलती उपर की तरफ हुई है लेकिन 100 रुपे की गलती है या 36300 की है 100 रुपे की गलती है तो चोटी गलती है या चोटी मोटी चोटी मोटी गलती है मोटी मोटी गलती की खैर है और ये 3500 के मकाबले में कितना है चार हजार आप 3500 के मकाबले में 4000 तो ये गलती 500 रुपे की है तो ये 500 रुपे की गलती चोटी मोटी है या मोटी मोटी है मोची मोची गलती है तो मोची मोची गलती असेप्टेबल नहीं है ये नोट कर लें आप कौन कौन सी गलती असेप्टेबल है और कौन कौन सी गलती असेप्टेबल नहीं है ये वाली दो असेप्टेबल थी गलती है क्योंकि 350 के अंदर थी लेकिन ये वहली दो गलती है acceptable नहीं थी ये वही उसका आखरी लाइन हमने पढ़नी है plus minus 10% जहां लिखावा है सब्सक्राइब लाव है ओके बस बस जैने तर आधा करने में जाने ने अधा-धा इंटर गासर किन से यहां नोट करने मिए साथफ़ले का हाथ पगड़े हैं स्पीड अप गाए बस यह तो इनको आदा गंटा भी दे दें तो ने नोटी करते रहें ने चलें ओके गाए या चलती क्या करना उन किते थी जिए अप इतना टाम लें चलें जी मेर बानी आगे चलें आप अच्छा यह तो बैसेस ऑफ ऐलोकेशन ऑफ एक्स्पेंडिचर एक्स्पेंडिचर एलोकेट करने की बैसिस कल किन बैसिस पे आलोकेट किया था सेल की बैसिपे किया था या अन्यवा किया था ब्लाइंडली कहते हैं इसको सेल की बैसिपे किया था या ब्लाइंडली किया था सेल की बैसिपे किया था The basis of allocation of expenditure, the basis of allocation of deduction, the basis of allocation of allowances should be certified by a CA जिसकी QM में दो टेम्ट्स लगी हो Should be certified by a CA और a cost and management accountant Should be certified by a CA और cost and management accountant ये एक certificate आप बनवाएंगे जिस पर चारेट अकाउंटेंट से साइन करवाएंगे Charred accountant कहेगा बाई जान 5000 में से 1500 आप माइनस कर रहे हैं मैं certificate ना के देता हूं सही माइनस कर रहे हैं 5000 का 3500 माइनस कर रहे हैं मैं बिलकुल इजाज़त देता हूं आप सही माइनस कर रहे हैं बाद में 3500 की जगए दर 4000 हुआ तो फिर Charred accountant को चितर बढ़ेंगे क्योंकि 10% तो क्रास कर गी है न लिमिट तो 10% के अंदर अंदर की गलती से अप्टेबल है इससे ओपर की गलती हैं गलता है वो अप्टेफिकेट को मान लेंगे हाँ एक सूरत में यह सेटिफिकेट नहीं मान लेंगे unless there is a वड़ी विरियेशन वड़ी विरियेशन कौन सी होती है बड़ी विरियेशन 10% पलास की गलती कर दी यह 10% माइनस की गलती कर दी फ्रॉम एलोकेशन एलोकेशन होनी चाहिए थी 35 और 3500 आपने लिख दिया 4000 तो फिर यह पनिशेबल है फ्रॉया जी हाइबरेट क्लास वाले बताएं इस सेल की फिगर कितनी आ रही है हाइबरेट क्लास वाले बताएं सेल की फिगर कितनी आ रही है माइक नहीं है हाथ के इशारे से बतादें अंगलियों के इशारे से कितनी सेल की फिगर आ रही है हाँ दो हाथ उठाएं है पांच और दो सेतर सेतर हजार की सेल की फिगर आ रही है अच्छा मुझे बताएं यार इमरान खान को जानते हैं आप जिगर है बड़ी है आपका अच्छा उसके साथ बंटे खेल दे थे आप इमरान खान ने कहा आपको कि यार आप ऐसा करो आप मेरे लिए औरिंज बेचो मैं आपको कोई 40-50 जार रपे दे देता हूँ आप लिए औरिंज बेचो आप गए आपने जाके चांट के अच्छे अच्छे औरिंज कलर के औरिंज जूंडे और आपने उनको खरीद के बेच दिया मिसाल के तूर पे 40-50 जार वाले औरिंज 70-50 के बेच दिये कउमिशन आपको जो मिलना है वो मिलना है जी सेल का 2% कि सेल का कितने परसेंट कितना आ गया 14-100 रुप्या कितना आ गया जी सेल का 2% 14-100 रुप्या ड़न इमरान खान की सेल केतनी है 70,000 और इमरान खान की सेल में आपका हिस्सा थोड़ा सा हिस्सा आपको होगा ना कमिशन मिलेगा आप किसको सेल कहेंगे अपनी जो ग्रॉस रिसीट आपको हुई और आपने इमरान खान को जमा कराई 70 वो यह जो बाद में आपको commission मिलेगा वो तो मौतरम इमरान खान के लिए तो gross receipt 70,000 होगी लेकिन आपके लिए जो 14,00 होगा उसे gross receipt नहीं बोला जाएगा आपके लिए जो 14,00 होगा उसे कहा जाएगा gross profit कमाया आपने profit आपको इस deal के ओपर इतना मिले तो एक gross profit का लफस accounting जिन्होंने पढ़ ली भी है एक दफ़ा उनको पता है gross profit का लफस यूज होता है लेकिन वो किसी और context में यूज होता है उसको इससे आप mix ना करें ये एक अलग बात है बिल्कुल तो फर इमरान खान दी gross receipt is 70 आप ने उसके लिए 70 लिए तो आप अपनी gross receipt भी 70 कह देंगे तो जब कभी formula में allocation की बारी आई तो आप क्या कहेंगे मैंने पाकिस्तान की दुकान से कितना कमाया तीन लाग कैनिडा की दुकान से कितना कमाया साथ लाग और इसके लावा मुझे इमरान खान ने कहा था तुम मेरे लिए काम करो तो उसके लिए मैंने 70,000 नी कमाया मैंने अपने लिए 1400 कमाया अब अगर आपको कोई खर्चा allocate करना पड़ा तो आप अपनी सेल क्या लेंगे 70,000 या 1400 तो फर्स करें एक आपकी अपनी दुकान पाकिस्तान में है कल की तरह पाकिस्तान की दुकान की सेल कल 3,000,000 थी एक आपकी अपनी दुकान कैनेडा में है उसकी सेल 7,000,000 थी लेकिन एक और एक्टिविटी आपने की वो थी किसी के लिए एजेंट बने commission पर काम किया अब आपकी sale दिखने में 70,000 लग दी है लेकिन ये आपकी sale नहीं है आपकी sale या आपका gross profit कितना है 1400 तो what will be the gross receipt for agent असल में ये gross receipt देखने में होगी लेकिन इसे हम नाम क्या दिया करेंगे gross तो इसको मैं green signal दे रहा हूँ agent इसको अपनी sale कहे गा clear? और इसे नाम gross profit देते हैं अलग करने के लिए note कर लें वो जो एक line छोड़ दी हुए हमने बीच में तो ये gross profit लफ्स वैसे अजीब सा है इसका नाम होना चाहिए था commission income जी इसके लिए अगर आपको कोई खर्चे करने पड़े तो allocate करने के लिए इस income को भी ले लिया जाएगा अगर रेर सब्सक्रांस में कोई खर्चे हुए चलें जी where a person is earning net commission or net brokerage net means पूरे पैसे मिले उसको यह net होके कम होके मिले then his gross profit will be taken as turnover या sale उसका turnover या उसकी sale क्या होगी उसका बोलें gross profit clear gross profit या gross receipt gross profit उसकी sale समझे जाएगी gross profit उसकी sale समझे जाएगी कि लूब धूपार P Ng यहा घएगाइगी तो यह एक पॉइंट है ऐसी एक बीच में इसको बस है इस याद कर लिजेगा वेरा परसन इस एर्निंग नेट कमिशन और ब्रोकरेज देन इस ग्रॉस प्रॉफिट इस ग्रॉस रिसीट नहीं इस ग्रॉस प्रॉफिट विल बी टेकन एजा तर्णोर अच्छ जी इस पेंडिचर जिंदगी में कभी आपको कोई खर्चा रिकावर बैक हुआ है रिकावर बैक मिसाल के तर्पे आपने जो है वो कॉलेज की फीस चमा करवाई और कॉलेज वालों ने बाद में देखा कि भाईजन आप तो मेट्रिक के अंदर बोर्ड में सेकंड पॉजिशन होल्डर हैं तो कॉलेज वालों ने बीस उजार आप से फीस ली और बाद में आपको छेजार वापिस कर दी इडिस कॉल्ड एस बोलें री कुब एक्सपेंडिचर आपका खर्चा हुआ और बाद में आपको क्या हो गया री कवर हो गया कॉलेज वालों ने जी साथ हजार पे का एसी रिपेर करवाया दो हजार दस में जो सर्विस प्रोवाइडर ता जो इसी सही करने आया था उसने दो हजार ग्यारा में रियलाइस किया कि उसने आप से दो हजार पे एकसेस ले लिये हैं कॉलेज वालों से इसलिए वो प्यार से वापस आया और प्यार से वापस आके आपको दो हजार पे वापस करके चला गया मुझे बताएं जब 7000 रुपे का AC आपने रिपेर करवाया होगा तो खर्चे में कितना डाला होगा 7000 आपको गम कितना हुआ होगा 7000 का और जिस वक्त वो AC सही हो गया कल कला को वो बंदा पैसे लेके आया वापस तो आपको खुशी कितने की हुई होगी 2000 की तो यह जो 2000 की खुशी है इसमें इमरान खान का कोई हिस्सा बनता है बिल्कुल बनता है तो अगर आप खुश हो रहे हैं तो आप हकुमत को टेक्स चमा करवाएं तो इसे कहते हैं Recouped Expenditure इसको Income में डाला जाता है जब खर्चे को Expense में डाला जाता है तो इसको रिकावरी को किस में डाला जाता है Income में डाला जाता है अगर यह खर्चा आपके Business का है तो इसकी रिकावरी भी Business में जाएगी क्योंकि A.C. रिपेर कराना Business का खर्चा है तो फिर उसकी रिकावरी भी Income from पढ़ें In case of बाद में मिलना आफ एनी खर्चा बाद में वापिस मिल गया ना री कूप वापिस मिल गया In case of Subsequent बाद में रिकावर हो गया रिकूपमेंट होता है रिकावर बाद में रिकावर हो गया कोई खर्चा या नुकसान नुकसान भी रिकावर हो जाता है बिसाल के तोर पे जो है कोई बंदा कहते है मेरी जो है वो गाड़ी जो है वो चोरी होगे तो insurance company वाले आपको पता है पैसे देते हैं या कई दफ़ा किसी की दुकान के उपर समान चोरी होगे तो ह्कोमत पैसे देती है तो loss भी recover हो जते है in case of subsequent recouping of any खर्चा और any loss in cash or kind कई दफ़ा खर्चा cash में recover हो जाता है कई दफ़ा in kind recover हो जाता है क्या मतलब in cash or in kind कई दफ़ा अगला बंदा आपको जब recovery हो रही हो तो पैसे दे देता है और कई दफ़ा पैसों की बजाए कोई चीज दे देता है साथ साले की देखके कहें दफ़ा पैयार से बोलें दफ़ा बंदा चैल बी इंक्लोडेड in खुश इं इंक्लोडेड इं खुशें चारजेबल अंडर दा सीम हैड जहां गम डॉला था उसे हेड में खुशी आ जागी जिस साल वो पैसे रिसीव हुए अब एक दफ़ा पढ़ लें डेड लाइन है तकरीबन यहर एद का दिन चुटी कर लें एक दो न चुटी कर लें एद के दिन मेरे तो दिल में यही आ रहा है फोड़ा सा घर्वलों को भी टाइम दे देंगे क्या फ्याल है एक दो दिन करने चुटी यह ना करें पांच छे दिन चुटी क्या आप लोगों ने उदर जो है वो लुट में चानी है आच्छा जी जी मोतरम in case of subsequent recoupment of any खर्चा in cash or in kind the recouped amount shall be included in income under the same head in the year in which it is income में डाल दी जाएगी क्लायर उद्धापे की ट्रेश पढ़ लें यलो में the recouped amount shall be included in income of for the of 2000 in tax year 2011 by college chargeable under the head income from business किस साल यह amount दुबारा वापस में लिया है 2011 में यह किस में चली जाएगी income में चली जाएगी क्लायर अच्छा जी अगला concept है currency conversion क्या है जी currency conversion क्या यह possible है कि हमारा इतना बड़ा लेवल होजे कि हम बाहर के हम से चीज़ें खरीदर बेच रहे हों बहराल इसमें लेवल वाली क्या बात है currency conversion every amount taken into account under this law shall be in rupees taken into account का क्या मतलब है recorded हर amount जो इस law में record की जाएगी वो किस में record की जाएगी बोलें rupees में record की जाएगी जो साथफल की जेब में है rupees में record की जाएगी every amount taken into account under this law shall be in rupees जारी से बात है bbbb बड़ी बात बताई यह तो obvious सी बात थी बताने की ज़रूत नहीं थी इस law में सारी amounts जो है वो किस में record की जाएगी rupees में की जाएगी लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि आप foreign currency में transaction कर लें Mr. Kassim purchased an imported car of US dollar 35,000 on March 31, 2009 March 31, 2009 को उसने एक imported गाड़ी खरीदी है the exchange rate on the relevant dates are as follows गाड़ी किस दिन खरीदी है 31 March को rate किस दिन के दिये में है 31 March के और 30 June के और कितने किसम के rate दिये में है दो किसम के number one open market में rate कितना है यह बाजार में currency के rate कितना है तो सबसे पहले तो बताएं 30 June के rates को हम क्या करेंगे हां हां बतलौ है इंग्नोर करना ये भी समझे लें कुछ को पता नहीं जलता तो 30 June के rates को क्या कर दे ग्या करें ट्राइ करें हां इंग्नोर कर दे क्योंकर हमारी transaction 30 June को यह है या 31 March को यह 31 March को यह पाकसान को एक सो दो को करें इसको नहीं कर दीजेगा ये इसको तो रहने देना रुपीज वन जिरो टू-पॉइंट वान अब बता देंगे गाड़ी कितने की पड़ी कर लोटर पकड़े साथ वाले का 35 डॉलर जरब रुपीज वान जिरो टू-पॉइंट वान थ्री फाइव सेवन तो पैंस्तिस लाक तेहत्तर हजार पांसर पे कि आपको जे गाड़ी पड़ी आप किताबों में इस अमाउंट पे रिकॉर्ड करेंगे और इसी तरह इसको इस्तमाल करेंगे डेप्रिशेट भी करेंगे इसको डेप्रिशेशन हम पढ़ेंगे अभी कुछ लोग इंट्रो पढ़ें उनको डेप्रिशेशन नहीं पता तो डेप्रिशेशन भी हम पढ़ेंगे तो यह जी गाड़ी के कॉस्ट है जी ओपर मार्केट इस ज्यादा या कम होने इसको हमने नहीं देखना हमने हमेशे किसका रेट देखना सिरफ स्टेट बेंग का पढ़ें पॉइंट टू where an amount is in a currency other than अगर paper में कोई ऐसी amount आजाए जो other than रुपीज हो conversion shall be at the state bank of Pakistan rate conversion किस के ओपर करेंगे आप state bank of Pakistan के रेट के ओपर किस दिन का रेट prevailing जाने ने यार प्रिवेलिंग एट दा डेट एट एट विच दे अमाउंट इस taken into account किस दिन का rate यूज करेंगे जिस दिन वो amount taken into account हुई taken into account का क्या मतलब है जिस दिन वो amount record हुई कहाई प्रिवेलिंग कि यह लुच है भाइ प्रिवेलिंगे उमादिप धर एग यह दिन वे कि आए वाए यह दिन वेले कि आए? मच्छी साथ अला के रहे गाय फिश पाइजन गाय फिश है अच्छा जी तो ये जी मच्छी है बशीर दारुल माही ने का पाइजन यार ये सारी मच्छी अमरी आके खा जाते हैं लोग मैं दुकान बंद कर रहा हूँ बशीर दारुल माही ने जी मच्छी की दुकान क्या कर दी बंद कर दी आप अफ्तारी में खाने के मच्छी और आपको मच्छी नहीं मिले अच्छा अब किस साल दुकान बंद हुई ही 2021 में अच्छा एक मंदे को 2022 में खाब आया 2022 में उसे क्या आया खाब आया खाब आने के बाद वो 4 पाई से उचला और उचल के उपर पड़ाया अब वो पंके के साथ लटका पड़ाया अब बड़ा परिशान है कि भाई जान खाब में ये आया है कि तुमने इस दिन जाके तीन चार मच्छियां एकठी खा ली थी हाथ दोने के बादे घार आगे थे तो अब ये सोच रहे कि मैं बशीर साब को पैसे दे दूँ लेकिन जाके देख रहे हैं इन्होंने बशीर साब की दुकान बंद हो चुकी है अब ये बशीर साब को जाके पैसे दे दूँ तो बिलकुल अब इसने सोचा कि मैं बशीर साब को जाके पैसे दे दूँ अब ये जो बशीर साब को इन्होंने पैसे दिये क्या उसी साल दिये जिस साल इन्होंने दुकान बंद करने के बाद जाके पैसे दिये दुकान बंद करने के बाद जाके पैसे दिये तो इनको खाब आया था कि फ्रिस्टेश की ठुकाई कर रहे हैं तो इसने सोचा कि मैं जो है वो ठुकाई से बच जाओं और 2022 में बशीर को जाकर पैसे दे दूँ तो बशीर ने रिकवर किया बैड डेट बशीर ने रिकवर क्या किया जी बैड डेट बशीर रिकवर्ड बैड डेट बशीर रिकवर्ड वो पैसे जो बशीर के बंदा लेके भाग चुका था वो बशीर को वापस मिल गए आप बताएं यह जो पैसे बशीर को वापस मिलेंगे क्या यह उस साल मिले हैं जो दुकान बंद होने के बाद मिले हैं तो इसको भी तो रीकूब्ड एक्स्पेंडिचरी कहेंगे ना खर्चा ही था ना और भाई जिस वकद वो बंदा पैसे लेके भागा होगा इस तिन जब वो बंदा पैसे लेके भागा होगा क्या बशीर ने बोला होगा डुब गए पैसे लुट गया मैं कब बोला होगा बशीर ने का होगा भाई जन डूब गया मैं तो मेरा क्या बनेगा खुदा अल्ला बला करे अल्ला तेरा ना तो इस किसम के फिक्रे बशीर ने बोले होंगे तो जब बशीर ने इस किसम के फिक्रे बोले होंगे तो इसका मतलब है बशीर को उस दिन गाम हुआ होगा तो जब बशीर को गाम हुआ होगा तो अब जब ये पैसे लेके आया तो बशीर को खुशी हुई नहीं तो, यह भी तो रिकूब्ड एक्स्पेंडिचर ही है, लेकिन पिछले वले स इसने देखनी है घर में किताब आपकी देख भी ली तो क्या कहने है आपको कि सीजेशन आफ सोर्स ओफ इंकम हम पढ़ने लगे हैं सीजेशन आफ सोर्स ओफ इंकम कि सीजेशन आफ से ऑफ बंगा सबस्छा वाल आफ झाल झाल जी लेकिन इसमें ये होगा कि जिस साल वो पैसे आएंगे जोज़र बाइस में उस साल इंकम में जाएंगे हर जगा लॉक ही अपनी प्रोविजन होगी और उसके अपने रूल होगे तो ये 2022 की बशीर की इंकम में डाल दिया जाएगा if a taxable source of income ceases to exist if a taxable source of income ceases to exist than any subsequent benefit derived from it तो बाद में जो इससे benefit आएगा shall be taxable in normal way वो जो benefit आएगा वो normal way में taxable होगा assuming के source बांद नहीं हुई थी जिस वकत आपको पैसे कमाएंगे आपने आप पैसे किस साल कमाएं 21 में कमाएं या 22 में कमाएं 22 में लेके आए ना वो पैसे तो उसके ते जियूम किया जाएगा आपकी दुकान बंद नहीं हुई थी ये पढ़ना English लेखेएदर लेखेएँ उन्हां बंद थी ते लेखेए लेखेगा बंद दुकान पूब्लधे लेखेएपग, जबस पाएपशन है रिर र भी दाएगोग्ग, वे लेजोग नहीं हुई पनक्या कर रेखेएएएगग, लेखेएएएएग रियूम। झाल झाल ओके इससे टी कहिए शेस तूझ इस तो अगर एक यह दुकान टेक्सेबल टेक्सिबल पो सफिण कम एंट्वू शेम्ट शोर्स फिलिकामेह taxable source of income है ना इस दुकान के ओपर जो income कमाता होगा इस पर वो tax देता होगा if a taxable source of income ceases to exist then any subsequent benefit derived from it shall be taxable in the subsequent benefit क्या दुकान बंद होने के बाग benefit आया या पहले आया बाग subsequent benefit derived from it shall be taxable in the normal way assuming के दुकान अभी तक बंद नहीं हुई हाला के बशीर के रहे हैं मेरी दुकान बंद है हम बशीर कम हम बशीर को कहेंगे भाज़न आप चुप कर जो आपकी दुकान assume कर रहे हैं खुली है अगर दुकान खुली है तो फिर income tax लो जी इस साल और को income नहीं होगी लेकिन कम से कम यह वली budget recovery income तो होगी ना उसकी यह वली और को income तो चलो नहीं है लेकिन यह वली income तो है ना ओके अच्छा अगली चीज यह बताएं इसका क्या मतलब है if a source of income ceases to exist before commencement of the year यह लिखें जी यह क्या आगे अच्छा अब मुझे बताएं what is the year of receipt of money what is the receipt of year of money 2000 it is its commencement it is its commencement अब पड़ें if a taxable source of income ceases to if source of income exist before commencement of year of receipt of money if source of income ceases to exist before commencement of year of receipt of money then any amount recovered shall be taxable in the normal way तो यह इंग्लिश का फिक्रा है अच्छा त्रीके से समझने यह अंग्रेजी थोड़े सी बच्छों को परिशान करती है conceptually यह बात बड़ी असान है लेकिन अंग्रेजी परिशान करती है if a source of income ceases to exist बोलें before commencement of year of receipt of money यह कौन सा साल है it is the year of receipt of money यह इसकी commencement है और उससे before ही दुकान बंद होगी है अब जड़ें English का फिकरा बनाए where a source of income ceases to exist where a source of income ceases to before the year of receipt of money अब इसमें commencement को लफ्स डालने है वैसे लफ्स असान है बड़ा सोचें commencement को लफ्स निकाल के सोचें ज़्यादा असान लगेगा where a source of income ceases to exist before the year of receipt of money या लॉने जैसे लिख रहा है where a source of income ceases to exist where a source of income ceases to before commencement of year of receipt of money the amount receipt shall be taxable in the normal way चले मैं उंची बोल देता हूं the amount receipt shall be taxable in the assuming the source has not banned at the time amount is derived clear अच्छा एक और सिनेरियो भी तो हो सकते हैं is it possible focus गोर से देखें is it possible के किस में आप दुकान बंद करें और वह बंदा एक किस में आपको क्या दे जाएं अब बिफोर डायर ये द्यूरिंग डायरिये दूरिंग डायर गाइन अब 생्रेंगी राजी if a source of income ceases to during the year of receipt of money समझा गी if a source of income ceases to exist during the year of receipt of money अब ये नोट कर लें second bullet के लिए वो first bullet के लिए note किया था ये second bullet की heading दे के ये note कर ले पहले English का फिक्रा देख ले है if a source of income ceases to during the year of receipt of money उसी साल receipt of money भी और उसी साल सॉर्स बंद भी then any subsequent benefit subsequent yana subsequent benefit derived from it shall be taxable in the normal way assuming that source is not at the time income was derived चले जी फाइनल बता दे याद भी कर लें दरी making talks before a source of income ceases to exist? Before commencement the year receipt of money. Then the subsequent benefit drive from it shall will be textable in the normal way. Where the source of income ceases to exist? During the year receipt of money. इस पर मैंने ज्यादा टाइम इसलिए लगा दिया कि आखरे दिनों में बच्चे यह स्वाल कुछ थे कि इन दोनों बुलिट्स के अंदर डिफ्रेंस बताएं तो फिर मैं बुलिट फैंग तो फिर उन्हें बुरा लगता है यह नि बुलिट्स फैंगने हैं मतलब यह है कि पाइजन आपने और से सुनना था सिक्षन सेवन्टी थ्री ओके हो हो दो हज़र दस और दो हज़र ग्यारा यह एंट्री आप हज़रात ने पड़ी भी है सो रुपे से मैं कर रहा हूँ किस किस ने यह एंट्री नहीं पड़ी है सब ने पड़ी है डेटर डेबिट सेल क्रेडिट अगर आप किसी बंदे को धार पे चीज़ बेचें तो आपके पैसे लेने का हक बढ़ जाता है खुशी होती है खुशी का मतलब सेल तो डेटर डेबिट सेल क्रेडिट अच्छा 2011 के अंदर यह बंदा अगर पैसे दे जाए तो कैश डेबिट सेल क्रेडिट दुबारा खुषी रिकॉर्ड नी करेंगे cash, debit, sale, credit दुमारा खुशी record नहीं करेंगे क्या करेंगे फिर sale की जगा क्रेडिट करेंगे debtor credit करेंगे sale की जगा ठीक है जी तो अब मुझे बताएं क्या खुशी double record की जाएगी या सिरफ एक दफ़ा record की जाएगी एक दफ़ा record की जाएगी sale एक ही चीज sale की दुकानदार ने biscuit बेचे उधार पे बेचते वे भी खुशी महसूस करें और पैसे आते वे भी खुशी record करें डबल डबल खुशी हैं नहीं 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 sale कितनी दफ़ा बुको सकती है एक दफ़ा तो tax भी sale पे कितनी दफ़ा लगेगा एक दफ़ा income में भी कितनी दफ़ा एड़ Phillips एक दफ़ा एड़ होगी दो दफ़ा एड़ नहीं होगी कितनी दफ़ा एड़़गी बलके सिरफ एक दफ़ एड़़गी अच्छा अब इसको वैसे बताने कि उसे जरूरत नहीं थी क्योंकि हम अकाउंटेंट हैं हमें इस चीज का पता है लेगिन क्योंकि इस लॉग को नॉन अकाउंटेंट भी पढ़ते हैं इसलिए उसने मुनासिफ समझा कि मैं इसको यहां पर बता दूँ तो नॉन अकाउंटेंट्स जो पढ़ते ह यहां पर वो कहना यह चाहरा है कि where any income बोलें where any income where any income is taxable on receivable base it shall not be taxed again वेन रिसीव क्लैर आप इसको जो है वो दुबारा देखें वेर एनी इंकम वेर एनी इंकम ओ ये थले आ गया अच्छा जी चले अच्छा जी चले वेर एनी इंकम इस टेक्सेवल उन रिसीवबल बेस तो दुबारा रिसीव होने पर आप इसे सेल में नहीं डालेंगे क्लैर आपके जी क्योंकि उस पर टेक्स आरड़ी दोज़र दस में पे कर चुके होंगे गाये बिलकुल बात की तह तक पहुंच गए हैं चलें जी एन और टीए कर लें है है कि आअ कि आधे हैं हुआ कर लें है झाल झाल असल में ना 2010 में इस सेल में ड़के इस पर टेक्स लग जाएगा लिखे हम इस पर टेक्स पे कर देंगे किस साल दस में जब ये किस में जाएगा सेल में अब दर आफरी दफा याद कर लें और गाल टेक्स टेक्सबबंगर अनि की साविस, Sudha. ना हुणि क्रूल Ст PGD में इस सेल में जाएगा से पर टेक्स लिखीन उर्च लिखेदंगर टेक्स टेक्स लिखिन MR Vaiन् it shall not become taxable again on receipt base receivable base पे जब income में चलेगी तो receive होने पे दोबारा income में wise वर्सा की कोई मिसाल हमारे scope नीज को छोड़ें बसे as it is याद कर लीजेगा इस पे या discussion करने की जरूरत नहीं है likewise इसी तरह likewise इसी तरह 2010 के अंदर मौतरम आपने जो है वो बिजली इस्तमाल की 2010 में आपने बिजली इस्तमाल की लेकिन उसका बिल पे नहीं किया क्या इंट्री करेंगे income या खर्चा बिजली इस्तमाल की income या खर्चा बिजली ने आपको इस्तमाल नहीं किया आपने बिजली इस्तमाल की खर्चा तो खर्चा डेबिट और आपने बिल पे नी किया पेबल करेडिट जब अगला साल आया तो अगले साल जाके आपने वापड़ा को का बाई जान पिछले साल का बिजली का बिल मैंने देना है उस्ते आखरी मीने का हो पिछले साल के बिजल वोगसे कर्डिट भा मीघ form ने कर्देट रिग्त हर हम रांबे कैस्ट कर्डिट कर्डिट डबल डबल कर्चे रिकॉर्ड इने से कि रोकी हम और इसके कि जगह क्या डबिट होना चाहित था पेबल आ बैठे लोगे बता दू यह खड़े हो के संजाओं कर दो खड़े हो के समय शरम नहीं आती अच्छा निहीं तो पेले इसका थाच बंदेर ना पड़े गा था यहां से बंद होगा अब यह चीक एथा अब इसको बगना पड़े गा इनको वहरे में टाले हैं चलो आई अच्छा वेर निक्सपेंस इस अलाओड एज खर्चा जा डिडक्शन वेर निक्सपेंस इस अलाओड एज खर्चा याद रखें का इंकम टेक्सिबल होती है खर्चे अलाओड होते हैं तो वेर निक्सपेंस इसलाओड एस खर्चा अँपेंगेंगें दोबारह देखें if an expenditure is deducted on payable base it shall not be deducted when paid चलें जी आफरी दफाह क्या है मुतरम ये where an expense is deducted on on payable base it shall not be deducted when it is paid इसे दोबरा माइनस नी करेंगे जब इसे क्या कर दें pay कर दें चलें नोट कर लें रंग आपने यही वाले यूज़ करने हैं सारे is कर दूए रुझ अ झाल देंडी गाए वो गी है और तरीक है चले जी बैरे बैरे चले चले बैठे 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 लाइक वाइस इसी तरह इफ एनी खर्चा इस डिड़क्टेबल याद रखिएगा जो इंकम्स है ना वो टेक्सिबल होती हैं और जो खर्चें वो डिड़क्टेबल होती हैं इंकम पर टैक्स लगता है खर्चें माइनस होते हैं तो इसलिए ये इल्फाज गलत जिंदगी एक किसी मोड पर यह न कहीं दिजए गाए ऐस प्कुदिश एक्सikle French Do Giov गफाजिए प्कुदिशं की T스터 लेड़कर की डज़क्ट diapers इंके अफैं सनय刊 झाल। एक्स लेड़कर न चिड़कर लुदिशें थे record अच्छा जी डिविडेंड यह डिविडेंड में मुझे यह बताएं कि डिविडेंड जो है मुझे यह बताएं चले डिविडेंड इंकम क्या होती है डिविडेंड इंकम माजगा पता है आपको माजगा माजगा पता है माजग क्या देती है मिल्क माजग क्या देती है मिल्क चलो इस तरह कर लेते हैं यार तो बाइजन माइन कर रहे हैं बैगराउंड ब्लैक कर देते हैं दूद को फिर वाइट कर लेंगे तो जी माजग क्या देती है जी मिल्क देती है माजग क्या देती है मिल्क अब यह जो माजग मिल्क देती है आपको तो मुझे यह बताएं यह मिल्क आपको कब तक आता रहते है जब तक माजगा आपके पास है ठीक है इससे जान छुड़ाना चाहे हैं तो अगर आप इससे जान छुड़ाना चाहे हैं तो मज चली जाती है और जाते वे क्या देखे जाती है रोकड़ा या पैसे देखे जाती है तो मज से कितने किसम के फायदे आते हैं दो सबारी नहीं खुदा के लिए यह रहाद दोगी अच्छा अब अगर हैन में लूँ हैन अगर हैन लें तो हैन से कितने किसम के फायदे आते हैं दो किसम के फायदे आते हैं एक तो इससे अंडे आते हैं एक इससे अंडे आते हैं और दूसरा अगर आप कहें कि मैंने इसको जो है वह नहीं डाने अगर इसको दाने मैंने नहीं डालने तो फिर इससे जान चुड़ाएंगे जान चुड़ाएंगे हाँ इसको बेच देंगे किसी को तो फिर क्या आएंगे आपके पास पैसे आएंगे तो बताएं दूद कब तक आता रहता है जब तक भेंस हमारे साथ रहती है और अंडे कब तक आते रहते हैं मुरगा नी company अंड़ भी देती है और company के share आप बेच भी सकते है जब तक company के shares आपके पास हैं आपके पस पैसे थे आपने PTCL company के shares खरीद लिए तो जब तक ये shares आपके पास रहेंगे तब तक आपको हर साल company अपना profit बंटेगी तो वो जो profit बंटेगी company के shares का मतलब ये होता है कि आप PTCL के थोड़े बहुते share खरीद लिए PTCL में हिस्सेदार बन गए partner समझने बन गए असल में तो ये company होती है आप share holder बनते हैं उसमें तो company में अगर आपने share खरीद लिए तो company से आपको हर साल दूद की तरह क्या आएगा profit आएगा उस profit को क्या कहते हैं dividend income और अगर आप वो share बेच ही दें फिर आपको dividend आना बंद हो जाएगा लेकिन ऐसा भी तो हो सकते हैं कि आपने किसी company के लाख रुपे के share खरीदे और चार साल बाद उनको एक लाख बीस जार का बेचा तो ये बीस जार dividend income है नहीं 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 इसको हम आने वाले दिनों में पढ़ेंगे capital gain income इसको आने वाले दिनों में क्या पढ़ेंगे तो company के share आपने लाख रुपे के खरीदे और चार साल बाद भेंस को ये share को इस्तमाल करके आपने बेच दिया तो चार चोथे साल जो आपको फाइदा है या लाख रुपे की चीज़ एक लाख बीस जार की बेची that will be your income from capital gain और जो चार साल तक आपको जो है वो आता रहेगा फाइदा company से उसे profit कहते हैं उसे income कहते हैं that will be called as dividend income अब दो बाते हैं दोनों को लग लग समझ लें जब तक company के share आपके पास रहेंगे एक income आएगी जिसका नाम होगा dividend income और जब company के share आप बेच देंगे एक income आएगी वो होगा भेंस बेचने का फाइदा जानी लाख वली भेंस एक लाख बीस जार की बेच दी वो capital gain के chapter में हम पढ़ेंगे फिलल capital gain के chapter को छोड़ दें बस dividend याद रखें हर साल company अपने profit बांटी है that is called as dividend अच्छा dividend के लिए जो tax rate है वो बड़ा जीब सा है यह इसकी theory हम कल पढ़ेंगे आज numerical करना है बस अब dividend के लिए page 42 पर जो tax rate है that is 15% general tax rate कितना है जी 15% यह जो बंदा dividend कमाएगा वो कितने परसंट पर tax देगा 15% पर अच्छा मुझे यह बता दे हैं 15% अगर tax लगेगा तो क्या table 1 और 2 वाला tax लगेगा dividend पर या 15% लगेगा तो इसका मतलब है इस पे by default हम assume नहीं लगेंगे बलके इस पे एक ही रेट लगेगा debt is 15% अगले सफ़े में numerical है वो करते हैं निकालें अच्छा जी barber is engaged in the business of selling auto parts following is the detail shared by him income from business कितनी है इसकी dividend income 3 लाग जकात कितनी पे की तो business से पैसे कमाए होंगे inflow dividend पैसे कमाए होंगे inflow जकात के पैसे गए होंगे तो यह outflow उसकी income निकालना है taxable income निकालना है और tax payable निकालना है barber का clear हो गया है तो आप बता दे हैं यह कितने किसम की income कमा रहा है एक तो कोई कारोबार कर रहा है और दूसरा इसके लावा एक और income कमा रहा है date is called as dividend income खदा के लिए नई किताबे ले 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 तो अब income from business भी कमा रहा है जिसका rate table one or two वाला लगे इसका जमें एक नया rate लगाएंगे date is fifteen percent और फिर कल बात करेंगे यह किस head में जानी है यह अलग बात है फिलहाल सिरफ dividend income आपने मुझे दलवानी है मेरे numerical के अंदर अच्छा जी बंदे का नाम Mr. Babar Sorry Mr. Babar Mr. Baba Mr. Baba अच्छा Mr. Babar दूसरी क्लास में को टीए बैठे हैं तो black marker ला दें Mr. Babar income and tax they are on Mr. Babar उनकी income और उसके ओपर निकलने वाला tax income and tax they are on tax year सवाल में हमें available नहीं है इसलिए tax year हम 20XX लिख लेते हैं ओके लेट स्टार्ट एक इसकी income कौन सी है जी income from business कितनी जी 12 लाख रुपे आगे इसकी income from business इसको income from other source कहना है नहीं कहना ये लग बहस है ये कल करेंगे जब आप बहस का मूड बनाके आएंगे कल त्यार होके आने है पिछली बड़ी इद के कपड़े पहन के आने है क्योंके निया चप्र शुरू होगा income from other source में मैं क्यों इसको करार दे रहा हूँ कल बात करेंगे फिरहल बता देंगे डिविडेंट कितना कमाया 3 लाख तो बिजनस से कितना कमाया? 12 लाख डिविडेंट कितना कमाया? 3 लाख अब मुझे बता दें इसकी total income कितनी आ गई 15 लाख इसके total income आ गई अब हम मुझे बता दें कि मैं 3 लाख को इसमें पड़ा एक मिनट सबर करें 3 लाख को इसमें पड़ा रहने दूँ या 3 लाख को इसमें से बाहर निकाल दूँ अगर 3 लाख को इसमें पड़ा रहने दिया तो फिर 3 लाख वे भी table 1 और 2 लग जाएगा मैं चाहता हूँ 3 लाख पे table 1 और 2 लगाऊं या 3 लाख के उपर जो है तो पहले मैंने 3 लाख को डाला था इस calculation में अब मैं 3 लाख को निकालने लगाऊं less dividend income निकालने की वज़ा पिछली दफ़ा agriculture income थी कि उस पर tax हमने देना ही नहीं था पहले डाला था हमने फिर उसे निकाला था लेकिन इधर डाल के निकालने के वज़ा ये है आ जाके खोती बोड़ सोरी वे दूइंगे प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन तो ये बैक तु बारा लाख पर जाके खड़े होगे आ जाके वहीं बारा लाख पर खड़े होगे जाके तो ये बारा लाख असल में कौन सी income बची याब income बिजनस तो तीन लाख ने पूचा मुझे क्यों निकाला तो आप क्या बताएंगे इसे क्यों निकाला क्योंकि इस पे अलग रेट लगना है इस पे अलग रेट लगना है अब एक और चीज माइनस करनी होती है किसी को यादो वो क्या माइनस करनी होती है जकात माइनस करनी होती है जकात सबसे हैंड पर आपने माइनस करनी है जकात माइनस करनी है पहले डिविडेंड को निकालें वो वलती से डाल दिया था टोटल इंकम दिखाने के लिए कि मैंने टोटल कमाया कितना तो अब जकात माइनस करें taxable income कितनी जी one one five zero triple zero अभी आपने नोट नहीं करना अच्छे यह यह जो दर्मियान वाली figure है ना इसका असल में आईकेप कभी इसका नाम रख देते हैं कभी नहीं रखता ना भी रखें तो कोई मसला नहीं अगर आप अपने समझने के लिए लिखना चा रहे हैं तो मैं लिख देता हूँ आज नाम इसको भी total income ही कहते हैं लेकिन यह ऐसी total income है जिसमें dividend आप नहीं पढ़ावा पिछले वाली total income वो थी जिसमें dividend पढ़ावा था और इसमें dividend अब यह ऐसी total income है किस काबिल होगी है इसमें से क्या माइनस कर सकें जकात माइनस कर सकें तो अपने समझने के लिए अगर आप घर में एकेले में बैठके यह दो लफस बोल लेंगे तो कोई हरज नहीं इसका नाम आप रख दें total income और इसका रख दें total income ट्राई करें दरा total income और total income तो बोलते रहें total income total income total income कौन सी होगी जिसमें सब पढ़ा होगा और total income कौन सी होगी जिसमें से सब टिकल चुका जिसमें से सब जीब जीब चीजें निकल चुकी होगी क्योंकि इन पर कौन सा रेट लगना है अलर्ग रेट लगना है अब नोट कर लें फिर हम पैक्स निकालते हैं सफ़ा निकालें रिजिस्टर पे निया सफ़े पे हाथ पे रें और शुरू करें नोट करना जाल झाल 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 कर दोग कर दोला हैं पुछो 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 अगर क्या हुआ है एक्जैम्ट इंकम जैसे अगरी कल्चर है जब आएगी मैं बड़े नमेरिकल्स में बदांगा अभी आनी है अभी तो गेम शुरू हुई है आगे आगे देखो होता है कि अखेई तो बिजनस इंकम कितनी है जी बारा लाग तीन लाग यह कौन सी आ गई टॉटल इंकम इसमें से आपने डिविनेंट को का अब तीन लाग साइट पर खड़ा हो गई जाओ इदर से मसूम आना शकल बना कर निकल जब दर से अब पीशे वह इंकम फ्रें बिजनस बज़की बारा लाग इसमें से जकात मैनस की क्या अगई टैक्सेबल इंकम अब भाईजान इस मौके के ओपर पेपर में अंदर आपने बैटके वो काम करना है जो काम आपने एक्जैमिनर को शो नहीं करना और वो बस आपने चुप करके कर देना है औ 75% बताएं जी क्या जवाब आ रहा है ताकि टेबल बने वन या टू है और ठैर टैक्सेबल इंकम का 75% बताएं कितना आ रहा है जीवी इए 2-5 2-5 00 और इधर मैं लखने लगा हूँ छोटा सा करके हाइब्रेट वालों को नदर नहीं आएगा इंकम फॉर्म सेलरी जीरो जो जापने लिख दिया तो इंकम फॉर्म सेलरी कमने तो फिर अगर इंकम सेलरी है नहीं तो मैंने का थैसी शुरत में तो हमेशा टेबल वन लगेगा इसलिए हज़ञात टेबल वन लगा देए टैक्स किल्कुलेट करें टेबल वन में जाके हार गाइड टेबल वन में याए लेए ज्लेखमात पर भाई फरमादे हैं 10,000 मुझे चेक कर लेने जे भाई सभी फर्मारे हैं या गलत फर्मारे हैं बिल्कुल भाई ने सभी फर्माया है सीरियल नंबर कौन सा लगेगा फ्री वेड़ टैक्सेबल इंकम एक्सीट सिक्स लैक बट दस नाट एक्सीट बारा लाक अच्छा वह यह ब्लैक मार करें था यह दो पड़ा हुआ था अच्छा दस अजार जमा 10% of amount exceeding 6,000,000 रुपया टेबल वन दस अजार जमा 10% of यह अच्छे लाक से कितनी ज्यादा है नेक हातों से कल्कुलिटर पकड़ें ज़रा वन वन फाय जिरो ट्रिपल जिरो इसको तो मिटा नहीं आप यह तो किसी काम का नहीं है सब्सक्राइब जवाब बताएं क्या या पैंसर्ट हजार यह मुझे बताएं आपने बिजनस इंकम पर टेक्स निकाल है जिए डिविडेंट पर 15 भी लगा दिया अभी बताएं किसको निकाला था जो मासूम बनके कड़ा हुएं मेरे भी टेक्स बंता है तो अब किस पर टेक्स निकालेंगे टेक्स ऋं क हम करूँ में किस निकालेंगे तैब लाग के उपर जो है वो पंद्रा परसेंट एक्स देने टेबल वन टू वले रेट नहीं लगाने तो अब किसको निकाला हुए तीन लाग को उसे बुलाएं उस पर बुला के कितने परसेंट लगाएं पंद्रा परसेंट क्या जवाब आ गया फॉर्टी टोटल एक लाग दस कि यहां तक नोट कर लें organism में दो लाइने इसके बाद और भी हैं वह कल समघानी है इसलिए वह मैं नोट नहीं कर राएं जी करें वह हम कल ही पढ़ेंगे क्यों डियृणं में से जखात मैंस ने करेंगे जगात आप इस बिजनस वाले में से मानस कर दें बस पॉर्मेट पे भी फोकस करो तो क्या मतलब मैंने ये तो नहीं का कि अब मारा पढ़ना खत्म मैंने का वो दो लाइने कल पढ़ेंगे अच्छा आप इज़र देख लें मौतरम कल की क्लास में इसको जड़ा हम दुबारा रिवाइस करेंगे पहले जड़ा इसके सुलूशन पे नजर मार लें करो कैमरा उदर पहले देख लेने तो इनको चलो ले आओ वापिस इधर देखें बारा लाग, तीन लाग, पंदरा लाग फिर तीन लाग मैनस किया फिर बारा लाग पे पहुंच गए आज आके और फिर पचाज़ार मैनस किया फिर टेक्स इवल इनकम आगी फिर इस पे टेक्स निकाला और फिर जिसे निकाला था उस पे टेक्स, टोटल टेक्स कितना आ गया वन टेन, इस पे कल डिसकेशन करेंगे टेक्टी ओब